Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वाले वीडियो में हमने आपको सॉरी इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको जो तीन या चार जो आंग्ल मराठा युद्ध हुए हैं उनके बारे में संक्षिप्त तौर से बताया था, ठीक है। तो पहले वाले वीडियो को आप देखेंगे तो आपको आधी अधूरी जो इन्फॉर्मेशन है, जो संक्षिप्त तौर से मान लीजिएगा, जो संक्षिप्त तौर से जो जानकारी है वो आपको उन वाले वीडियो में मिलेगी। और फिर हम जो अभी ये जो वीडियो बना रहे हैं अलग अलग युद्धों के बारे में अलग अलग वीडियो आपको बताएंगे। तो मतलब पहले एक साथ इसलिए बनाते हैं कि आपको आ, मतलब आ, जो विस्तृत तौर से समझने में थोड़ी सी एक मतलब सरलता हो, ठीक है। तो देखिएगा जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध है यह सत्रह सौ पचहत्तर से एंड में जब ये आपकी सालबाई की संधि होती है सत्रह सौ बयासी में, तब तक चलता है। और आंग्ल मराठा युद्ध इसलिए होते हैं क्योंकि भाई <clears throat> क्या होता है कि मुगल मुगलों का जब पतन हो जाता है तो अब भारत में एक ऐसी शक्ति जो शक्तिशाली जो मतलब जो जो विदेशियों का सामना करने के लिए थी वो थी मराठे। और मराठों में भी क्या है कि इस समय बहुत ही आपसी मतभेद हो रहे थे, तो इन सब का फ़ायदा उठाते हैं अंग्रेज़, ठीक है। और फिर क्या है कि उनको अंग्रेज़ों को मराठों से लड़ना पड़ता है और अंत में अंग्रेज़ों की जीत होती है, मराठे हारते हैं, ठीक है। तो देखिएगा प्रथम जो आंग्ल मराठा युद्ध है इसके कई कारण भी हैं। और फिर देखिएगा इसके प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का विवरण भी हमने दिया है। इसमें कई मतलब संधियां हुई हैं, तो ये जो संधि वगैरह हैं इनकी डेट है और है, ये सब मतलब एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अतः वीडियो भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, तो आप वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। तो देखिए पढ़ते हैं प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। तो देखिएगा प्रथम आंग्ल मराठा संघर्ष है इसका आ, मतलब इसके कई कारण थे। तो जैसे कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का प्रमुख कारण मराठों के आपसी झगड़े और अंग्रेजों की महत्वाकांक्षाएं थी, ठीक है। तो जब अंग्रेज मतलब सॉरी जब मुगलों का पतन हो हो गया था तो यहाँ पर एक जो शक्ति थी वह थी मराठे। और मराठे हैं इनमें भी क्या है आपस में झगड़े हो रहे थे, इनका भी जो मराठा संघ है वह टूट गया था। और इन सभी चीज़ों का जो मतलब फ़ायदा उठाया अंग्रेज़ों ने। और अंग्रेज़ हैं वो महत्वाकांक्षी थे, वो व्यापारी बन के यहाँ पर आए थे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर कई सालों तक राज किया था, ठीक है। और मुगलों के पतन के समय भारत में मराठा शक्ति उदित हो रही थी, अतः जो शक्ति भारत में प्रमुख स्थान प्राप्त कर रही थी उसका अंग्रेजों से संघर्ष होना भी स्वाभाविक था, ठीक है। तो इन सभी कारणों से क्या होता है कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध होता है। तो देखिएगा 18 नवंबर सत्रह सौ बहत्तर को पेशवा माधवराव की निसंतान ही मृत्यु हो जाती है और उसका भाई नारायण राव है वह पेशवा की मनसब पर बैठा, ठीक है।
अब देखिएगा कि उसका जो चाचा था राघोबा, जो रघुनाथ राव था, वह पेशवा बनना चाहता था। अतः राघोबा ने अपनी पत्नी आनंदीबाई के सहयोग से तेरह अगस्त तेरह सत्रह सौ तिहत्तर को नारायण राव की हत्या करवा दी और अपने आप को पेशवा घोषित कर दिया। किंतु मराठों में एक ऐसा व्यक्ति भी था जिसके नेतृत्व में मराठा सरदारों ने उसका विरोध किया और वह व्यक्ति था बालाजी जनार्दन, अर्थात नाना फडणवीस। ठीक है, हम आपको नाना फडणवीस के बारे में भी अलग से वीडियो में बताएंगे। तो जो बालाजी जनार्दन अर्थात जिनका जो मतलब इतिहास में जिस नाम से वो प्रसिद्ध है वो हैं फडणवीस। ये क्या है कि ये भी मराठों के प्रमुख सरदार थे। नाना फडणवीस के नेतृत्व में मराठों ने बाराबाई संसद का निर्माण किया और शासन प्रबंध अपने हाथ में ले लिया। किंतु उनके सामने समस्या थी कि पेशवा किसे बनाया जाए। जिस समय नारायण राव की मृत्यु हुई थी उस समय उसकी पत्नी गंगाबाई गर्भवती थी। 18 अप्रैल सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी को उसने एक बालक को जन्म दिया जिसका नाम माधव राव द्वितीय रखा गया। बाराबाई संसद ने माधव राव द्वितीय को पेशवा घोषित कर दिया और नाना फडणवीस को उसका संरक्षक नियुक्त कर दिया गया। बाराबाई संसद ने राघोबा को गिरफ्तार करने का आदेश दे दिया। ठीक है, और इस पर राघोबा ने दिसंबर सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में थाना पर आक्रमण कर दिया, किंतु वह पराजित होकर भाग खड़ा हुआ। और इसी प्रसंग में होती है सूरत की संधि, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और राघोबा है अर्थात जो रघुनाथ राव है वह भागकर कहाँ जाता है? बम्बई। और बम्बई कौंसिल के अध्यक्ष होर्नबाई से बातचीत करता है। उसके बाद कंपनी की बम्बई शाखा और राघोबा के बीच 6 मार्च सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी को एक संधि होती है और इस संधि को सूरत की संधि कहते हैं। इस संधि में जो बातें तय हुई थी वो देखिएगा क्या क्या हैं। तो सूरत की संधि किस किस के बीच में होती है? राघोबा और अंग्रेजों की जो बम्बई की शाखा थी उसके बीच में। और ये कब होती है? सूरत की संधि होती है 6 मार्च सत्रह सौ पचहत्तर ईस्वी को। ठीक है, और इसकी जो शर्तें हैं वो देख लीजिएगा। राघोबा ने अंग्रेजों को बम्बई के समीप स्थित सालसेट द्वीप, थाना जम्बूसर का प्रदेश तथा बसीन को देने का वचन दिया। ठीक है, अंग्रेज राघोबा को पेशवा बनाने में मदद करेंगे। सूरत की संधि के अनुसार बम्बई सरकार राघोबा से डेढ़ लाख रुपए मासिक खर्च लेकर उसे 2500 सैनिकों की सहायता देगी। अपनी सुरक्षा के बदले राघोबा कंपनी की बम्बई शाखा को छह लाख रुपए देगा। यदि राघोबा पूना से कोई शांति समझौता करेगा तो उसमें अंग्रेजों को भी शामिल करेगा। ठीक है, तो ये मतलब संधि की, सूरत की संधि की शर्तें थी। <coughs> सॉरी, अब देखिएगा जो गम, कंपनी की बम्बई शाखा है उसने यह संधि गवर्नर जनरल को बिना पूछे ही की थी। ठीक है, और रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा कंपनी की बम्बई शाखा इसके लिए अधिकृत नहीं थी। संधि के बाद होर्नबाई ने केवल पत्र लिखकर इसकी सूचना गवर्नर जनरल को भेज दी।
और इस टाइम पे गवर्नर जनरल कौन था? वॉरेन हेस्टिंग्स, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि भाई जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध होता है उस समय गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स था। और फिर देखिएगा कि इस संधि के कारण ही अंग्रेज व मराठों के संघर्षों का सूत्रपात हुआ और मोर्टसन ने मराठों को जो आश्वासन दिया था उसे इस संधि द्वारा तोड़ दिया गया। रघुनाथ राव ने अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के कारण संपूर्ण मराठा जाति की प्रतिष्ठा का बलिदान कर दिया। देखिएगा जो राघोबा है वह इतना वो निकला कि भाई वह अंग्रेजों की शरण में चला गया था एक तौर से देखे तो। तो यहीं से प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध का संघर्ष होता है। तो सूरत की संधि में ही प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के जड़ें छुपी हुई हैं, ठीक है। तो देखिएगा जो प्रथम आंग्ल मराठा संघर्ष होता है ये कैसे होता है। सूरत की संधि के बाद बम्बई सरकार ने रघुनाथ राव की सहायता के लिए एक सेना भेजी। अंग्रेजी सेना पूना की ओर बढ़ी। 18 मई 1775 को अंग्रेजों व मराठों के बीच अरास नामक स्थान पर युद्ध हुआ, जिसमें मराठे पराजित हुए। अंग्रेजों ने सालसेट पर अधिकार कर लिया, किंतु इसी समय बंगाल कौंसिल ने हस्तक्षेप किया, क्योंकि बम्बई सरकार ने यह समझौता बिना बंगाल कौंसिल की स्वीकृति से किया था। बंगाल कौंसिल ने सूरत की संधि को अस्वीकार कर युद्ध बंद करने का आदेश दिया। क्यों दिया? क्योंकि यह संधि राघोबा द्वारा हस्ताक्षरित है और अब वह पेशवा नहीं है, ठीक है। सूरत की संधि से कंपनी को अनावश्यक युद्ध में भाग लेना पड़ा है। मराठा शक्ति से अंग्रेजों को कोई क्षति नहीं हुई है, अतः उनके आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने का कोई औचित्य नहीं है। यह संधि रेगुलेटिंग एक्ट के विरुद्ध है। तो मतलब सूरत की संधि में कई कमियां थी, जिस कारण उसको भंग कर दिया गया। तो देखिएगा जो बंगाल कौंसिल ने युद्ध बंद करने का आदेश दिया था, फिर भी युद्ध बंद नहीं हुआ था। तब बंगाल कौंसिल ने कर्नल अप्टन को मराठों से बातचीत करने पुणे भेजा। अप्टन के पुणे पहुंचने पर युद्ध बंद हो गया। पुणे में अप्टन और मराठों के बीच मतभेद उत्पन्न हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि अप्टन ने राघोबा को सौंपने से इनकार कर दिया तथा वह सालसेट व बसीन पर अधिकार बनाए रखना चाहता था। अतः ये वार्ता असफल होती है और युद्ध पुनः चालू हो गया। मराठों ने बड़ी वीरता प्रदर्शित की, किंतु दुर्भाग्य से पेशवा का विद्रोही मराठा सरदार सदाशिवराव भाऊ एक दूसरे मोर्चे पर मराठों के विरुद्ध आदम का, ठीक है। मराठे दो मोर्चों पर युद्ध नहीं कर सके और उन्होंने अंग्रेजों से 1 मार्च सत्रह सौ छिहत्तर को पुरंदर की संधि कर ली, ठीक है। अब देखिएगा पुरंदर की संधि, तो जब पुरंदर की संधि ए, मतलब कब हुई थी, ये भी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण संधि है। तो पुर, पुरंदर की संधि एक मार्च सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को होती है और इसकी शर्तें देख लीजिएगा।
तो देखिएगा पुरंदर की संधि की शर्तें। अंग्रेजों ने राघोबा के लिए जो रकम खर्च की है उसके लिए मराठा अंग्रेजों को 12 लाख रुपए देंगे। सूरत की संधि को रद्द कर दिया गया। मराठों ने राघोबा को तीन लाख पंद्रह हजार रुपये वार्षिक पेंशन देना स्वीकार कर लिया। रघुनाथ राव अब कोई सेना नहीं रखेगा और गुजरात में कोपरगांव में जाकर बस जाएगा। युद्ध में अंग्रेजों ने जो क्षेत्र प्राप्त किए हैं वे अंग्रेजों के पास ही रहेंगे। ठीक है, तो ये थी आपकी पुरंदर की संधि। और इस संधि पर मराठों की ओर से सुखराम बापू ने, ठीक है, तो जो पुरंदर की संधि है इस पर मराठों की ओर से तो सुखराम बापू ने और अंग्रेजों की ओर से कर्नल अप्टन ने हस्ताक्षर किए, किंतु बंबई सरकार और वॉरेन हेस्टिंग्स इस संधि को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। इसी बीच मराठों ने विद्रोही सदाशिव को पकड़ लिया और उसकी हत्या करवा दी। अब मराठे अंग्रेजों से निपटने के लिए तैयार थे। स्थिति उस समय और भी अधिक जटिल बन गई जब 1778 में एक फ्रांसीसी राजदूत सेंट लुबिन फ्रांस के सम्राट का पत्र लेकर मराठा दरबार में पहुंचा। मराठों ने उसका शानदार स्वागत किया, किंतु जब अंग्रेज राजदूत मोटसन पूना पहुंचा तो उसका कोई विशेष स्वागत नहीं किया गया। और यह अफवाह फैलने लगी कि मराठों और फ्रांसीसियों में संधि हो गई है। उधर जो मोटसन था उसने मराठा दरबार के एक मंत्री मोरोबा को अपनी ओर मिलाकर नाना फडणवीस और सुखराम बापू में फूट डलवा दी। सुखराम बापू जो पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर जिसने किए थे, उसने गुप्त रूप से बम्बई सरकार को लिखा कि राघोबा को पेशवा बनाने में वह भी मदद देने को तैयार है। अब देखिएगा मराठों में पड़ गई फूट। अतः बम्बई सरकार ने कहा कि चूंकि पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर करने वाला स्वयं हमारे निकट आ रहा है, इसलिए पुनः युद्ध चालू करने पर संधि का उल्लंघन नहीं माना जा सकता। बंगाल कौंसिल ने इसका विरोध किया, किंतु वॉरेन हेस्टिंग्स ने बम्बई सरकार का समर्थन किया। मराठों ने स्पष्ट कर दिया कि फ्रांसीसियों के साथ उनकी कोई संधि नहीं हुई तथा सेंट लुबिन को भी वापस भेज दिया गया है, किंतु हेस्टिंग्स ने मार्च अठहत्तर में बम्बई सरकार को युद्ध करने का अधिकार प्रदान कर दिया, क्योंकि जो ये लोग थे, अंग्रेज थे, ये तो इसी मतलब मौके का फायदा ही तो उठा रहे थे। अब देखिए जो बम्बई सरकार ने कर्नल एक्टन के नेतृत्व में एक सेना भेजी, किंतु जब वह मराठों के हाथों पराजित हुआ तब उसके स्थान पर कर्नल काकबर्क की नियुक्ति की गई। मराठा सेना का नेतृत्व महाजी सिंधिया व मल्हार राव होलकर कर रहे थे। मराठा सेना धीरे धीरे पीछे हटती गई और ब्रिटिश सेना आगे बढ़ती हुई पूना से 18 मील दूर तेलगांव के मैदान तक आ पहुंची। और 19 जनवरी सत्रह को तेलगांव पहुंचते अंग्रेजों को मालूम हुआ कि मराठों ने उन्हें तीन ओर से घेर लिया है। अंग्रेजों ने अपने गोला बारूद में आग लगाकर पीछे हटना शुरू कर दिया। इस पर मराठों ने आगे बढ़कर आक्रमण कर दिया। दोनों पक्षों में भीषण युद्ध होता है जिसमें अंग्रेज पराजित हुए और इस पराजय के साथ बम्बई सरकार को एक अपमानजनक समझौता करना पड़ा और वह समझौता था आपका बड़गांव का समझौता।
अब देखिए जो है आपका बड़गांव का समझौता, ये अंग्रेजों की एक अपमान के लिए एक अपमानजनक संधि थी। और बड़गांव का जो समझौता है ये कब होता है? उनतीस जनवरी सत्रह सौ उन्यासी को। तो ये भी इम्पोर्टेंट डेट है क्योंकि यही एक ऐसी संधि है जो अंग्रेजों के लिए अपमानजनक संधि थी और ये हुई थी उनतीस जनवरी सत्रह सौ उन्यासी को, ठीक है। और इस संधि की मतलब जो बड़गांव की संधि है इसकी शर्तें क्या थी? अंग्रेज राघोबा को मराठों के हवाले कर देंगे, ठीक है। अब तक अंग्रेजों ने जिन मराठों प्रदेशों पर अधिकार किया है वे सभी मराठों को सौंप देंगे। जब तक अंग्रेज इन शर्तों को पूरा न करें तब तक दो अंग्रेज अधिकारी बतौर बंधक मराठों के पास कैद में रहेंगे, ठीक है। ये था आपका बड़गांव का समझौता। अब देखिएगा जो बड़गांव का समझौता है ये अंग्रेजों के लिए घोर अपमानजनक था। अब देखिए इसमें जो हेस्टिंग्स है उसने भी कहा कि जब मैं बड़गांव समझौते की धाराओं को पढ़ता हूँ तो मेरा सिर लज्जा से झुक जाता है। अतः हेस्टिंग्स ने उस समझौते को स्वीकार ही नहीं किया और उसने मराठों के विरुद्ध दो सेनाएं भेजी। एक सेना का नेतृत्व कर्नल पोफम कर रहा था और दूसरी सेना का नेतृत्व कर्नल गोडर्ड कर रहा था। जब नाना फडणवीस को अंग्रेजों के आक्रमण की सूचना मिलती है तो उसने नागपुर के शासक भोंसले, हैदराबाद के निजाम और मैसूर के शासक हैदर अली को अपनी ओर मिलाया और अंग्रेजों पर आक्रमण की योजना बनाई, किंतु हेस्टिंग्स ने कूटनीति से निजाम और भोंसले को मराठों से अलग कर दिया। कर्नल गोडर्ड अहमदाबाद बशीन पर अधिकार करके 1780 में बड़ौदा पहुंच गया। उसने बड़ौदा के शासक फतेह सिंह गायकवाड़ से संधि की और पूना की ओर आगे बढ़ा, किंतु पूना के निकट मराठों मराठों ने उसे काफी क्षति पहुंचाई। उधर उत्तर में कर्नल पोफम ग्वालियर की ओर बढ़ता है और 3 अगस्त 1780 को ग्वालियर के किले पर अधिकार कर लेता है। इसके बाद सिपरी नामक स्थान पर महाजी सिंधिया और पोफम के बीच भीषण युद्ध होता है, जिसमें महाजी पराजित हुआ और 13 अक्टूबर सत्रह सौ इक्यासी को उसने अंग्रेजों से संधि कर ली। इस संधि में एक महत्वपूर्ण धारा ये थी कि महाजी मराठों व अंग्रेजों के बीच संधि करवा देगा तथा उस संधि का पालन करवाने हेतु स्वयं अपनी गारंटी देगा। और अब यह संधि होती है आपकी सालबाई की संधि, जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। और सालबाई की जो संधि है ये देखिएगा, <coughs> सॉरी देखिएगा जो सालबाई की संधि है ये कब होती है? 17 मई सत्रह सौ बयासी को। और ये किसके बीच में होती है? अंग्रेजों और मराठों के बीच में होती है। तो गुजरात में कर्नल गोडर्ड व मराठों के बीच युद्ध चल रहा था। ब्रिटिश सेना के दबाव को कम करने के लिए नाना फडणवीस ने हैदर अली को कर्नाटक पर आक्रमण करने को कहा। इस पर हैदर अली ने कर्नाटक पर धावा बोल दिया। इसके बाद तो अंग्रेजों की निरंतर पराजय होने लगी, ब्रिटिश सेना का मनोबल गिरने लगा और हेस्टिंग्स ने एंडरसन को मराठों से बातचीत करने भेजा। बातचीत के दौरान हेस्टिंग्स ने एंडरसन को तथा नाना फडणवीस को जो पत्र लिखे उनसे स्पष्ट होता है कि वह संधि के लिए अत्यधिक व्यग्र हो रहा था। अब देखिएगा 17 मई सत्रह को अंग्रेजों और मराठों के बीच सालबाई की संधि होती है और सालबाई की जो संधि है इसकी शर्तें क्या थी, इसके अनुसार सालसेट और थाना दुर्ग अंग्रेजों को मिले। अंग्रेजों ने राघोबा का साथ छोड़ने का आश्वासन दिया तथा मराठों ने रघुनाथ राव को पच्चीस हजार रुपये मासिक पेंशन देना स्वीकार कर लिया। अंग्रेजों ने माधवराव द्वितीय को पेशवा और फतेह सिंह गायकवाड़ को बड़ौदा का शासक स्वीकार कर लिया। बड़ौदा के जिन भूभागों पर अंग्रेजों ने अधिकार कर लिया था उन्हें पुनः बड़ौदा के शासक को लौटा दिया। इस संधि की स्वीकृति के छह माह के अंदर हैदर अली जीते हुए प्रदेश लौटा देगा और वह पेशवा कर्नाटक के नवाब और अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध में सम्मिलित नहीं होगा। यदि हैदर अली समझौते के अनुसार कार्य नहीं करेगा तो महाजी हैदर अली के विरुद्ध अंग्रेजों का साथ देगा। तो ये थी आपकी सालबाई की संधि की शर्तें। अब देखिएगा जो सालबाई की संधि है ये इतिहास में बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः इसका महत्व भी आपको पढ़ना चाहिए। तो देखिएगा सालबाई की संधि है वह बहुत ही महत्वपूर्ण है। अंग्रेजों ने मराठों से संधि करके मैसूर को मराठों से अलग कर दिया। मैसूर का शासक हैदर अली मराठों की सहायता से वंचित हो गया। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसके पुत्र टीपू ने युद्ध जारी रखा, लेकिन उसे मराठों की सहायता प्राप्त नहीं हो सकी, जिसके परिणामस्वरूप अंग्रेज मैसूर की शक्ति को सरलता से कुचल सके। मैसूर की शक्ति को कुचलने के बाद अंग्रेज पुनः मराठों की शक्ति को नष्ट करने की ओर आकर्षित हुए। इस युद्ध से अंग्रेजों को इस बात का पता लग गया कि मराठा संघ के सदस्य पारस्परिक द्वेष से पीड़ित हैं, जिससे वे कभी एक होकर अंग्रेजों का सामना नहीं कर सकेंगे। ठीक है, अब एक आ, मतलब महत्वपूर्ण इतिहासकार हुए हैं स्मिथ, वो बताते हैं कि भाई सालबाई की संधि भारत में अंग्रेजों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध हुई, क्योंकि इसने भारत में अंग्रेजों का प्रभुत्व स्थापित कर दिया तथा इसके बाद 20 वर्षों तक अंग्रेजों और मराठों के बीच शांति बनी रही। स्मिथ ने इस संधि का महत्व आवश्यकता से भी अधिक बताया है। वास्तव में यह संधि अंग्रेजों की असफलता को सूचित करती है। अंग्रेजों ने इस संधि के पूरा जो कुछ प्राप्त किया था वह सालसेट को छोड़कर सब कुछ खो दिया। इस संधि ने पेशवा की स्थिति को सुदृढ़ बनाया तथा महाजी का महत्व इतना अधिक बढ़ गया कि वह मैसूर पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने लगा। अंग्रेजों ने शाह आलम के मामले में हस्तक्षेप न करने का वादा किया। फलस्वरूप शाह आलम पर महाजी का प्रभाव बढ़ गया और शाह आलम ने महाजी को मुगल साम्राज्य का वकील ए मुतलक नियुक्त किया। इस प्रकार इस संधि द्वारा अंग्रेजों का प्रभुत्व नहीं बल्कि मराठों के प्रभुत्व में वृद्धि हुई। अंग्रेजों और मराठों के बीच 20 वर्षों तक शांति अवश्य बनी रही, लेकिन इसका कारण सालबाई की संधि नहीं था, बल्कि अंग्रेज उत्तर भारत में दूसरी समस्याओं समस्याओं में उलझ गए थे, जिससे वे मराठों की ओर ध्यान नहीं दे सके। इस युद्ध में मराठा संघ की दुर्बलताएं तथा सैन्य संचालन के दोष भी प्रकट हो गए। मराठे किसी एक स्थान पर डटे रहकर अंग्रेजी फौजों को पराजित नहीं कर सके थे। ठीक है, तो देखिएगा मतलब हमने ये आंग्ल, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में अच्छे से पढ़ लिया है और ये टॉपिक एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। आगे के वीडियो में हम आपको द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध के बारे में पढ़ाएंगे और तब तक बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे। धन्यवाद।